उत्तर प्रदेश की राजनीति में पिछले कई दिनों से जो भूचाल आया हुआ था वो अब शांत होता नजर आ रहा है। दरअसल उत्तर प्रदेश में बीजेपी के भविष्य की राजनीति का खाका दिल्ली में करीब करीब तय कर लिया गया है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की दिल्ली की बैठक में साल 2022 में यूपी विधानसभा चुनाव मुख्यमंत्री yogi adityanath के नेतृत्व में लड़ने का फैसला लिया गया है। इससे भी महत्वपूर्ण निर्णय ये माना जा सकता है कि यूपी और दूसरे पांच राज्यों में होने वाले चुनावों में अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चेहरा नहीं होंगे। नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। बीते कई दिनों से यूपी में विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियों के बीच एक शोर बहुत जोरों पर सुनाई दे रहा था और वो शोर था यूपी के मुख्यमंत्री को शायद हटाया जा सकता है। हालांकि इस पर कोई आधिकारिक बयान तो नहीं आया था, लेकिन बैठकों का जो दौर चल रहा था उसने साफ कर दिया था कि अब यूपी की राजनीति में सब कुछ ठीक नहीं है। संघ का मानना है कि क्षेत्रीय नेताओं के मुकाबले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे को सामने रखने से उनकी छवि को नुकसान हुआ है। विरोधी बेवजह उन्हें निशाना बनाते हैं। संघ किसी भी नेता को अलग करने या नाराजगी के साथ छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। अब इस पर योगी को खरा उतरना है। वहीं महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में शरद पवार परिवार को साथ लाने पर भी विचार हो रहा है। यूपी में होने वाले चुनाव को लेकर मंथन अब जोरों पर है। RSS की दिल्ली में हुई बैठक में मोहन भागवत और दत्तात्रेय होसबोले की मौजूदगी में यह निर्णय लिया गया है कि yogi adityanath के चेहरे पर ही यूपी में विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा। सूत्रों का कहना है कि इस बैठक में पश्चिम बंगाल के चुनावों को लेकर गंभीर चिंतन और समीक्षा की गई है। संघ नेताओं का मानना है कि पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव में ममता बनाम मोदी की रणनीति से काफी नुकसान पहुंचा है। दरअसल चुनाव हारने से ज्यादा अहम यह है कि राजनीतिक विरोधियों को प्रधानमंत्री मोदी पर बार-बार हमला करने का मौका मिला, इससे उनकी इमेज को नुकसान होता है। इससे पहले भी बिहार की बात करें तो 2015 में विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार के खिलाफ और फिर दिल्ली विधानसभा चुनावों में अरविंद केजरीवाल के खिलाफ भी इस रणनीति में कोई फायदा नहीं हुआ। खैर, ये बात सही भी है क्योंकि पीएम मोदी की देश के लोगों के बीच में जो अभी छवि बनी हुई है वो छवि अगर वही बनी रही तो हो सकता है उसका खामियाजा यूपी में होने वाले विधानसभा चुनाव में भुगतना पड़ सकता है। यूपी में मुस्लिम वोटर बड़ा फैक्टर है। सूत्रों की बात मानी जाए तो बैठक में कहा गया है कि खास तौर से पूर्वी उत्तर प्रदेश में योगी की इमेज मुसलमान विरोधी नहीं है और गोरखपुर के साथ जुड़े इलाकों में मुसलमानों और पिछड़ों में गोरखनाथ मंदिर पर भरोसा है। मुख्यमंत्री बनने से पहले तक yogi adityanath मंदिर के महंत के तौर पर स्थानीय मुसलमानों के विवाद मंदिर में बैठकर सुलझाते थे और उनकी मदद भी करते रहे हैं।
मकर संक्रांति पर मंदिर में लगने वाले खिचड़ी मेला में ज्यादातर दुकानें मुस्लिम व्यवसायियों की ही होती है। सूत्रों के मुताबिक एक और अहम बात पर गंभीरता से विचार किया गया है कि इस बार यूपी विधानसभा चुनावों में बीजेपी मुस्लिम उम्मीदवारों को भी मैदान में उतारे। इससे उसकी मुस्लिम विरोधी छवि बनाने का मौका विरोधियों को नहीं मिलेगा। इस पर अंतिम फैसला पार्टी को करना है। पिछले साल चुनाव में बीजेपी ने एक भी मुस्लिम उम्मीदवार को ही नहीं टिकट दिया था। हालांकि इन सब के बीच खबर ये भी आ रही थी कि योगी और मोदी के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और इस खबर को ज्यादा बल तब मिला जब 5 जून को yogi adityanath के जन्मदिन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके उन्हें बधाई नहीं दी। लेकिन RSS के एक वरिष्ठ नेता के मुताबिक भले ही आप ना माने, लेकिन ये सच है कि मोदी योगी के बीच कोई विवाद नहीं है और यूपी बीजेपी के ट्विटर अकाउंट या पोस्टर से मोदी की फोटो हटाने की वजह विधानसभा चुनाव योगी के चेहरे के साथ लड़ने का निर्णय ही है। दरअसल दोनों नेताओं को साथ काम करने और इसकी छवि को मजबूत करने के लिए कहा गया है। इसीलिए अब यूपी के पोस्टर पर yogi adityanath के अलावा यूपी बीजेपी के अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह दोनों उप मुख्यमंत्री दिखाई देंगे। शायद इसीलिए सोमवार शाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राष्ट्र के नाम संदेश को देखते हुए योगी की फोटो जारी की गई। मुख्यमंत्री ने वैक्सीन मुक्त करने के लिए केंद्र के फैसले पर प्रधानमंत्री मोदी का आभार जताया है। हालांकि अब भी बीजेपी नेतृत्व को अंतिम निर्णय करना है कि क्या वो सामूहिक नेतृत्व के साथ चुनावी मैदान में उतरना चाहती है या नहीं। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.